हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good evening. Special guruji GM में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए नए व्यूअर्स हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, आइए मैं आप लोगों को UP TGT PGT result के बड़ी बहुत बड़ी सूचना बताने जा रही हूँ। आइए देखते हैं UPSESSB TGT PGT result 2021। Friends, ये UP TGT PGT result 2021 के बारे में है। इंटरव्यू के लिए 10 दिन पहले जारी होगा लेटर। इंटरव्यू से 10 दिन पहले लेटर जारी हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये देखिए, UPSESSB TGT PGT recruitment Uttar Pradesh माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड यूपीएसएसएसबी अब इंटरव्यू लेटर 21 दिन की बजाय 10 दिन पहले जारी करेगा। बोर्ड ने इंटरव्यू के लिए अभ्यर्थियों को बुलाने की समय सीमा घटा दी है। फ्रेंड्स, ये समय कम हो गया है, 21 दिन के बजाय अब 10 दिन हो गया है। हालांकि टीजीटी में तो इंटरव्यू की व्यवस्था खत्म हो चुकी है, लेकिन पीजीटी के लिए इंटरव्यू होने हैं, वेरिफिकेशन होगा। फ्रेंड्स, टीजीटी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपको नियुक्ति लेटर दिया जाएगा। ये देखिए, संजय सिंह के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने टीजीटी और पीजीटी 2021 के पंद्रह हज़ार एक सौ अट्ठानवे पदों की भर्ती 31 अक्टूबर से पहले करने के आदेश दिए हैं। समय सीमा घटाने के इस फैसले को राज्य सरकार से मंजूरी मिल चुकी है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड यूपीएसएसएसबी ने अशासकीय इंटर कॉलेजों में पंद्रह हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्ती के लिए प्रदेश भर में विभिन्न परीक्षा केंद्रों में सात और आठ अगस्त को टीजीटी का परीक्षा आयोजित कराई गई थी। वहीं पीजीटी की परीक्षा सत्रह और अठारह अगस्त 2021 को हुई थी। ये देखिए, चयन बोर्ड की ओर से सभी विषयों के आंसर की भी जारी कर उन पर आपत्तियां भी ली जा चुकी हैं। फ्रेंड्स, सभी विषय की आंसर की जारी हो चुकी है और आपत्ति भी ली जा चुकी है। ऐसे में उम्मीद है कि UPSC SSB final answer key के साथ ही रिजल्ट भी ऑफिशियल वेबसाइट पर घोषित कर सकता है। फाइनल आंसर की के साथ ही रिजल्ट भी घोषित होगा। ये देखिए, TGT PGT के पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पदों के लिए ग्यारह दशमलव चौरासी लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो के साथ कल फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड इवनिंग, टेक केयर।